हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ रहा होगा। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बताऊंगी कि जो हमारा breastfeeding का जो latching प्रोसेस है वो कैसे परफेक्ट करें और उसके साथ साथ हम है ना कैसे breastfeeding कराते समय वो लैचेस, वो पोजीशंस किस तरह से यूज़ कर सके, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगी मैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। फ्रेंड्स, चलिए जानते हैं परफेक्ट लैच होता क्या है। परफेक्ट लैच का मतलब है कि निप्पल के साथ साथ जो पूरा ब्राउन एरिया है ना ब्रेस्ट का, वो पूरा के पूरा बच्चे के मुंह में जाना, उसे परफेक्ट लैच कहते हैं। फ्रेंड्स, परफेक्ट latching लाने के लिए अलग-अलग position है जो मैं आगे दिखाऊंगी। आप किस किस position के साथ परफेक्ट लैच कर सकते हो वो सारी चीज़ें आगे दिखाने वाली हूँ। पर फिलहाल के लिए आपको समझना है कि आपको ब्रेस्ट को किस तरह से होल्ड करना है, वो मैं आपको बताती हूँ। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आप सपोज सबवे सैंडविच खाने गए हो और उसमें ना तीन चार लेयर्स है उस सैंडविच में और वो कुछ इतना बड़ा हो गया है, मतलब कि सैंडविच का साइज़ इतना बड़ा हो गया, तो आप इस तरह से खा नहीं सकते हो आ करके। तो आप क्या करोगे, उसे है ना दोनों हाथ से थोड़ा सा स्क्वीज़ करोगे और फिर मुंह में डालोगे इस तरह से। बस यही चीज़ करनी है आपके बच्चे के साथ। फ्रेंड्स, बहुत लोग बोलते हैं कि जब मेरा ब्रेस्ट है वो बहुत बड़ा है और हम जब मेरा ब्राउन एरिया है वो भी बहुत बड़ा है, बच्चे का मुंह बहुत छोटा है, उसके मुंह में जाएगा कैसे। तो जो मैंने एग्जाम्पल दिया ना इसीलिए दिया है, सेम प्रोसेस से आपको है ना अपना जो ब्रेस्ट है उसके मुंह में डालना है। फ्रेंड्स, जब भी आप अपने बच्चे को है ना breastfeeding के लिए ले, तब है ना अपने गोद में तकिया रख के फिर उसके बाद अपने बच्चे के मुंह में और अपने ब्रेस्ट को डालने से पहले आपको अपने ब्रेस्ट को है ना कुछ इस तरह से स्क्वीज़ करना है, जिस तरह से आप सैंडविच को स्क्वीज़ कर रहे थे ना उसी तरह से स्क्वीज़ करना है और फिर डालना है बच्चे के मुंह में। आप चाहे तो साइड से स्क्वीज़ करके डाल सकते हैं या फिर ऊपर से इस तरह से स्क्वीज़ करके डाल सकते हैं या फिर नीचे से स्क्वीज़ करके डाल सकते हैं। आप चाहे तो जिस तरह जिस तरह से स्क्वीज़ करना चाहे उस तरह से कर सकते हैं। और अलग-अलग position भी बताने वाली हूँ इस वीडियो में, उस position के साथ भी आप ट्राई कर सकते हैं। अगर एक position नहीं समझ में आया, मतलब कि नहीं समझ में आया, उसमें नहीं बच्चा कर रहा है, तो आप सेकंड position में इस्तेमाल कर सकते हो, थर्ड position में इस्तेमाल कर सकते हो और फोर्थ position में इस्तेमाल कर सकते हो। एक ना एक में तो बच्चा पिएगा ही और एकदम कंफर्टेबल तरीके से पिएगा और आपको भी आराम मिलेगा।
अच्छा ग्रिप बैठने के लिए है ना आपको क्या करना चाहिए, सी शेप में अपने ब्रेस्ट को पकड़ना चाहिए, ऊपर से या नीचे से या फिर साइड से। इस तरह से पकड़ने से ना बहुत अच्छा ग्रिप मिलता है। फिर आपको क्या करना है, दीवार का टेका लगा के या फिर जहाँ आप कंफर्टेबली बैठते हो वहाँ का टेका लगा के आपको बैठना है। अब फिर उसके बाद जो सी शेप का है ना फीडिंग पिलो आता है वो लेना है या नॉर्मल पिलो ले सकते हैं। मैं नॉर्मल पिलो पे दिखा रही हूँ क्योंकि सबके पास फीडिंग पिलो नहीं होता है। जब आप नॉर्मल तकिया ले रहे हो ना तो तकिए का जो हाइट है ना वो इतना होना चाहिए कि जब आप बच्चे को गोदी में ले तो है ना जो आपका निप्पल है और बच्चे का नाक है ना वो इक्वल लेवल पे आना चाहिए। देखिए जिस तरह से पीहू का आ रहा है ना उस तरह से। अब चलिए मैं आपको कुछ पोजीशंस बताती हूँ जिसमें आपको ब्रेस्ट फीड करना है। सबसे पहला है ना, पहले आपके बच्चे को एडजस्ट कर ले और breastfeeding कराते समय है ना बच्चे का जो पेट है आपके पेट से टच होना चाहिए, तब भी आप breastfeeding कराइएगा। जिस तरह से मैं पीहू को ले रही हूँ ना उसी तरह से। फर्स्ट position दिखा रही हूँ है ना, क्रैडल होल्ड position है ये, जिसमें है ना आप है ना कोनी पे है ना अपने बच्चे का सर रखते हो फिर ब्रेस्ट फीड कराते हो। अगर आप चाहो तो ना तो ये पैर के नीचे भी है ना तकिया रख सकते हो। अगर आपका है ना निप्पल तक आप उस बच्चे का मुंह नहीं जा रहा है, आपको झुकना ज़्यादा नहीं है, बस है ना बच्चे को अपने ब्रेस्ट तक लेके आना है। फिर उसके बाद है ना जिस जो मैंने आपको बताया है ना स्क्वीज़ करने का प्रोसेस, निप्पल को पकड़ के वह कुछ इस तरह से आपको पकड़ के बच्चे के मुंह में डालना है। देखिए जिस तरह से मैंने डाला ना पीहू के मुंह में, उसी तरह से आपको भी डालना है। फ्रेंड्स सेकंड position है क्रॉस क्रेडल। क्रॉस क्रेडल में क्या होता है कि आप लेफ्ट हैंड से है ना बच्चे का जो सर है कुछ इस तरह से पकड़ते हो और बच्चे को दूध पिलाते हो। इस position में क्या होता है, बच्चे का जो नाक है बहुत अच्छी तरीके से फ्री हो जाता है और बच्चा है ना सांस ले भी सकता है और प्रॉपर तरीके से दूध भी पी सकता है। देखिए कुछ इस तरह से आपको है ना होल्ड करना है अपने ब्रेस्ट को, ताकि है ना बच्चा बहुत बड़ा आ करे और अच्छे से दूध पी पाए। देखिए आ सकते हैं कि मैं ना पीहू को पूरा पेट के बल लेटाई हूँ। अब लास्ट position आपको बताऊंगी, फुटबॉल होल्ड position, जिसमें है ना मैं प्रिंस को ले रही हूँ। इसके अंदर आपको क्या करना है, तकिए को है ना थोड़ा सा साइड कर देना है और ये है ना जो position है सी सेक्शन वाले जो होते हैं ना उनके लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें ना बहुत अच्छे से पकड़ सकते हो आप और अच्छे से लैच भी होता है बच्चे का। ये जो तीनों position आप इस्तेमाल कर सकते हो, तीनों position एक बार ट्राई करके देखिएगा। तीनों में से एक position आपके लिए फेवरेट बन सकता है और अच्छा latching कर सकता है। मुझमें ना सबसे ज़्यादा फुटबॉल होल्ड position लगता है, उसमें है ना बच्चा अच्छे से ग्रिप भी कर लेता है और अच्छे तरीके से पी भी लेता है। आपको कौन सा अच्छा लगता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। होप सो आज का वीडियो पसंद आया रहेगा। पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा। जो प्रेग्नेंट लेडी है या फिर breastfeeding लेडी है उसके साथ शेयर कीजिएगा, उसे proper latching पता चलेगी। तो चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं pihu prince। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चलिए बाय।